Hello friends, welcome to number1study. इस वीडियो में हम देखेंगे class 10 English first flight book का चैप्टर नंबर 9 मैडम राइड्स अ बस। आपके इस सेम चैप्टर में एक पोएम गिवन है आपको, The Tale Of Custard The Dragon. इस पोएम का लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन देखेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। वैसे इस पोएम के पोएट का नाम है ऑग्डन नैश। अब पोएम रीड करने से पहले ये रीड कर लेते हैं, इससे हमें समझ में आएगा कि हमें पोएम में क्या पढ़ना है। This poem is written in the style of a ballad. अब ये जो पोएम है ये एक बैलेड के स्टाइल में लिखी गई है। अब देखते हैं बैलेड क्या होता है। अ सॉन्ग और poem that tells a story. अच्छा, तो मतलब कोई ऐसी पोएम या फिर सॉन्ग जो क्या बताती हो, स्टोरी बताती हो। मतलब स्टोरी है बट स्टोरी को कैसे बताना है, सॉन्ग या फिर पोएम के फॉर्म में बताना है। You must be familiar with ballads that narrate tales of courage और हीरोइज्म। वैसे अब तो हमें पता चल चुका है कि बैलेड क्या होता है, तो हम फेमिलियर हो गए बैलेड से, क्योंकि हमने ऐसे सुने हुए हैं ना, जो स्टोरी रहती है बट पोएम या फिर सॉन्ग के फॉर्म में होती है। हीरोइज्म मतलब कोई ऐसे पर्सन जिन्होंने बहुत ही करेज, साहस वाला काम किया है और उनकी जो साहस की जो कहानियाँ हैं, जो स्टोरी है, वो हमने पोएम या फिर सॉन्ग के फॉर्म में सुनी हुई है। तो ये जो पोएम है ये भी एक बैलेड ही है, स्टोरी को पोएम के फॉर्म में बताया गया है और ये ह्यूमरस है, ठीक है, फनी है पोएम। सो देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। वैसे अगर सेंट्रल आइडिया की बात करें, मतलब पोएट हमें इस पोएम के थ्रू क्या बताना चाहते हैं, तो पोएम ना हमें एक मैसेज देना चाहते हैं कि मतलब ऐसा ज़रूरी नहीं कि अगर कोई इंसान नेचर वाइज काफ़ी ज़्यादा शांत हो तो इसका मतलब ये है कि वो डरपोक है या वो कोई काम नहीं कर सकता, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसलिए हमें कभी भी किसी को इस तरीके से जज नहीं करना चाहिए और ना ही किसी को टीज़ करना चाहिए, चिढ़ाना चाहिए। मतलब मेन पॉइंट तो ये है कि हमें किसी को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर एक पर्सन में, हर एक क्रिएचर में क्या होता है, उसका खुद का टैलेंट होता है ना, कोई ना कोई टैलेंट तो सब में होता ही है, तो हमें उसे अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। और इस पोएम में एक गर्ल है बेलिंडा और उसके चार पेट होते हैं। तो यहाँ पे जो चार पेट में से एक जो पेट है उसे बाकी के जो बचे तीन पेट हैं वो और बेलिंडा डरपोक समझते हैं चौथे पेट को। और फिर पोएम में हम आगे देखेंगे कि वो जो चौथा पेट है वो कौन है, ये तो पोएम में ही पता चलेगा। वो जो चौथा पेट होता है वो आगे कुछ ऐसा काम कर जाता है कि बाकी के सब डर जाते हैं, मतलब इसे डरपोक बोलते हैं लेकिन यही ब्रेव निकलता है। तो अब वो क्या काम करता है ये तो हमें पोएम के एक्सप्लेनेशन से ही पता चलेगा। सो देखते हैं अब explanation. Belinda lived in a little white house with a little black kitten and a little grey mouse and a little yellow dog and a little red wagon and a really truly little pet dragon. तो देखो, एक बेलिंडा है, एक गर्ल है छोटी, जो कहाँ रहती है, एक छोटे से वाइट कलर के हाउस में रहती है। अब उसके पास है उसके चार पेट। पहला तो है ब्लैक कलर का किटन, ग्रे कलर का माउस है and little yellow dog, yellow colour का डॉग है। और उसके पास है वैगन, रेड कलर का छोटा वैगन है। वैगन क्या होता है? कार्ट। कार्ट मतलब जिसमें हम चीज़ें रखें और उसको पुल या फिर पुश करके कहीं पे लेकर जाए, कैरी कर सकते चीज़ें रखकर उसको, तो ये होता है वैगन, कोई एक चीज़ है, कार्ट है। और क्या है चौथा एक पेट है उसके पास, ड्रैगन। यहाँ पर पोएट ने लिखा है रिलियो ट्रूलियो। तो ये रिलियो ट्रूलियो क्या है? रियलियो मतलब रियली और ट्रूलियो मतलब होता है ट्रूली। तो चार ऐसे पेट है, एक तो है किटन, दूसरा माउस, थर्ड डॉग और फोर्थ है ड्रैगन। ड्रैगन ये एनिमल जो है ये तो इमेजिन ही कर सकते इसे, ऐसा रियल में कोई एनिमल तो नहीं होता होगा, क्योंकि ड्रैगन एक ऐसा एनिमल है जिसके मुंह से फायर, आग निकलती है और काफ़ी डरावना भी है, मतलब डेंजरस दिखता है ड्रैगन, ठीक है, बहुत ही पावरफुल एनिमल है। तो ऐसा रियल में तो नहीं होता होगा, इमेजिन वाला ये dragon. Now the name of the little black kitten was Ink and the little grey mouse she called him Blink and the little yellow dog was sharp as mustard but the dragon was a coward and she called him Custard. अब देखो सबके नाम बताए गए हैं। बेलिंडा ने अपने चारों पेट के कुछ ना कुछ नाम रखे हैं। तो पहला है ब्लैक कलर का किटन, किटन का नाम रखा है इंक। नेक्स्ट है ग्रे कलर का माउस, तो माउस का नाम रखा है ब्लिंक। ब्लिंक मतलब पलक झपकाना होता है ना, तो वैसा blink. And the little yellow dog was sharp as mustard. Little yellow colour का जो डॉग है इसका नाम रखा गया है मस्टर्ड। मस्टर्ड पता है, मस्टर्ड का कलर येलो और डॉग का कलर भी येलो, सो इसका नाम रखा है मस्टर्ड। और जो बचा फोर्थ है ड्रैगन। ड्रैगन कैसा है? कावर्ड। कावर्ड मतलब डरपोक है, सो बेलिंडा ने इसका नाम रखा है custurd. चारों के नाम याद हो गए। देखो किटन का नाम है इंक, माउस का नाम है ब्लिंक, डॉग का नाम है मस्टर्ड और ड्रैगन का नाम है custurd. थर्ड स्टैंजा पे आते हैं। Custard the dragon had big sharp teeth and spikes on top of him and scales underneath, mouth like a fireplace, chimney for nose and realio trulio daggers on his toes. अब देखो यहाँ पे custurd के बारे में, मतलब हर एक पेट और बेलिंडा के बारे में एक एक स्टांजा में बताया गया। अब पहला नंबर लगता है ड्रैगन का, जिसका नाम है custurd. तो custurd कैसा है? इसके जो टिथ है वो काफ़ी बड़े-बड़े हैं और शार्प है और इसकी बॉडी पर है स्पाइक्स। स्पाइक्स क्या होते हैं? सपोज कर लो ये ड्रैगन की बॉडी है, तो इसकी बॉडी पर ऐसे ट्रायंगल्स लगे हुए होते हैं, ऐसे इस शेप के ट्रायंगल्स, और काफ़ी शार्प होते हैं, ठीक है। तो ये होते हैं स्पाइक्स, इसकी बॉडी पर होते हैं स्पाइक्स और स्केल्स। स्केल्स कहाँ होते हैं? फिश पता है, फिश पर होते हैं स्केल्स। तो ऐसे ही स्केल्स कहाँ प्रेजेंट है? ड्रैगन की अंडरनीथ, मतलब नीचे, उसके बॉडी पर नीचे क्या लगे हुए हैं? स्केल्स लगे हैं।
Mouth like a fireplace, अब ड्रैगन का माउथ कैसा है? फायर प्लेस मतलब आग निकलती है ड्रैगन के मुंह से। चिमनी फॉर अ नोज, अब क्योंकि आग निकल रही है धुआं कहीं से निकलेगा, तो चिमनी किसके लिए होती है? फैक्ट्रीज वगैरह में, इंडस्ट्रीज में धुआं निकालने के लिए, है ना। सो अब यहाँ पर चिमनी कौन सी है? नोज़। ड्रैगन का जो नोज़ है वही चिमनी है, नोज़ में से धुआं निकलता है। And realio trulio daggers on his toes, और यहाँ पर ड्रैगन के जो टोज़ है, टोज़ को किसके साथ कंपेयर किया है? डैगर्स। डैगर्स क्या होता है? खंजर। खंजर किसका, किसके, अच्छा टोज़ कैसे हैं? खंजर के जैसे हैं। Belinda was as brave as a barrel full of bears, and Ink and Blink chased lions down the stairs. Mustard was as brave as tiger in a rage, but Custard cried for a nice safe cage. अब देखो बेलिंडा कैसी है, बेलिंडा और बाकी के पेट कितने ब्रेव हैं ये बताया गया इस स्टैंजा में। बेलिंडा कितनी ब्रेव है, अगर कोई एक बॉक्स है, यहाँ पे बोला है ना बैरल फुल, तो अगर एक बॉक्स में बहुत सारे हम बेयर रख देते हैं, बहुत सारे बेयर्स रखेंगे, तो इतने सारे बेयर्स जितने ब्रेव रहेंगे ना उतनी ब्रेव है बेलिंडा, मतलब काफ़ी ज़्यादा ब्रेव है। और इंक एंड ब्लिंक मतलब किटन और mouse chase lions down the stairs, मतलब ये लायंस को भी हरा सकते हैं, इतने ब्रेव हैं। Mustard was as brave as tiger in a rage. अब मस्टर्ड मतलब डॉग, डॉग कितना ब्रेव है, जैसे कि टाइगर रेज, रेज का मीनिंग होता है गुस्से में, टाइगर गुस्से में जितना ब्रेव होता है उतना ही ब्रेव है Mustard. But Custard cried for a nice safe cage, लेकिन जो custurd है, जो ड्रैगन है, जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल होना चाहिए, है ना, वो अभी भी किसके लिए रोता है? नाइस सेफ केज, मतलब उसको लगता है कि मुझे एक पिंजरा दे दो, मैं उस पिंजरे में रहूँगा और फिर कोई भी मुझ पर अटैक नहीं करेगा। तो वो किसके लिए रोता है? सेफ केज के लिए रोता है। Belinda tickled him, she tickled him unmerciful. Ink, Blink and Mustard, they rudely called him Percival. They all sat laughing in the little red wagon at the Rilio Trulio cowardly dragon. अब देखो बेलिंडा क्या करती है, टिकल, टिकल मतलब गुदगुदी करना। बेलिंडा गुदगुदी करते किसको? ड्रैगन को, custurd को। और कैसे टिकल करती है? अनमर्सीफुल। अनमर्सीफुल मतलब मर्सी तो दया होती है ना, दया भावना, तो अनमर्सीफुल मतलब बिना दया भावना से वो क्या करती है, ड्रैगन को गुदगुदी करती है। Ink and Blink and Mustard, अब तीनों के तीनों पेट, इंक, ब्लिंक और Mustard, they rudely called him Percival. क्या बुलाते ड्रैगन को? पर्सिवल। पर्सिवल कौन था? एक वॉरियर था, मतलब किसी एक किंग के कोर्ट का वॉरियर था जिसके पास बहुत ज़्यादा ताकत थी, बहुत ज़्यादा पावर था उसके पास, फिर भी वो डरपोक था। तो बिल्कुल वैसा ही ड्रैगन है, ड्रैगन के पास बहुत ज़्यादा पावर है बट वो डरपोक है। तो तीनों के तीनों पेट क्या बुलाते हैं उसको? पर्सिवल बुलाते हैं। They all sat laughing in the little red wagon, और ये सब कुछ बोलते बोलते वो कहाँ बैठे हुए होते हैं? रेड कलर का वैगन है ना बेलिंडा के पास, मतलब कि कार्ट, तो कार्ट में बैठे हुए होते हैं और ड्रैगन को चिढ़ाते हैं at the Rilio Trulio cowardly dragon, क्योंकि ड्रैगन तो कैसा है, कावर्ड है, मतलब डरपोक है। Belinda giggled till she shook the house and Blink said Wick, which is giggling for a mouse. Ink and Mustard rudely asked his age when Custard cried for a nice safe cage. अब बेलिंडा क्या करती है, गिगल्ड, गिगल्ड मतलब हंसना। वो ड्रैगन पर इतनी ज़ोर ज़ोर से हंसती है कि उसका जो घर है वो शुक, शुक मतलब हिलने लगता है। और जो ब्लिंक है वो विक, ब्लिंक मतलब माउस है ना, तो ब्लिंक कैसे हंसता है और विक, विक ये उसी की आवाज़ है। इंक एंड मस्टर्ड, और ये जो इंक और मस्टर्ड है ये रूडली, रूड तरीके से क्या पूछते हैं, एज पूछते हैं। किसकी, ड्रैगन की। क्यों पूछते हैं ड्रैगन की एज, क्योंकि ड्रैगन अभी भी क्या करता है, रोता है, क्राइड रोना, किसके लिए, नाइस सेफ केज, क्योंकि अभी भी ड्रैगन को क्या चाहिए, नाइस सेफ केज चाहिए। इसीलिए इंक और मस्टर्ड क्या करते हैं, ड्रैगन को उसकी एज पूछते हैं कि भाई बताओ अपनी एज, तुम इतने बड़े हो गए और अभी भी तुम्हें क्या चाहिए, केज चाहिए। Suddenly, suddenly they heard a nasty sound and Mustard growled and they all looked around. Meowch cried Ink and oh cried Belinda, for there was a pirate, pirate climbing in the window. अब देखो सडनली क्या होता है, अचानक से वो एक नास्टी साउंड सुनते हैं, मतलब काफ़ी बुरा, बहुत ही गंदा सा साउंड वो सुनते हैं। एंड मस्टर्ड ग्रावल, ग्रावल का मीनिंग क्या होता है, वह जैसे, अ, मस्टर्ड कौन है, डॉग है। डॉग की आपको पता है ना, जब वो घबराते हैं तो कैसे साउंड निकालते हैं, वो वो करते हैं ना, तो ऐसे वाले। And they all looked around, और इधर उधर देखने लगते। म्योच क्राइड इंक, इंक कौन थी, किटन, बिल्ली थी, तो वो बोलती है म्योच। And ooh cried Belinda, Belinda क्या चिल्लाती है, ऊ बोलती है। For there was a pirate climbing in the window, क्योंकि क्या हुआ था उस टाइम वहाँ पे आया था पायरेट। पायरेट कौन है, समुद्री डाकू। तो डाकू आया था कहाँ से, क्लाइंबिंग इन द विंडा। अब पोएट ने यहाँ पे देखो विंडो को क्या लिखा है, विंडा। क्यों किया ऐसा, क्योंकि यहाँ पे राइमिंग वर्ड्स है ना, देखो बिलिंडा आया इस लाइन में, तो बिलिंडा का राइमिंग वर्ड क्या बनेगा, विंडा। तो ये इसे बोलते हैं पोएटिक लाइसेंस। पोएट के पास पोएटिक लाइसेंस है, तो उन्होंने विंडो को क्या किया है, विंडा किया है, ताकि ये राइमिंग वर्ड्स बन सके। ठीक हो गया। तो कहाँ से आता है पायरेट, विंडो से आता है। अब इसके आगे का नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे हमने क्या देखा कि एक पायरेट है जो बेलिंडा के घर पे आ चुका है। अब देखेंगे पायरेट क्या होता है, समुद्री डाकू। अब वो क्या करता है इनके साथ, इन्हें मारता है या फिर ये उन्हें मारते, ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। सो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.